पोटेटो कटलेट बनाने की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रहे हैं, कोई नई रेसिपी नहीं है, सभी जानते हैं इसे बनाना, लेकिन आज आप इसे मेरे तरीके से बनाएंगे, और ये कटलेट इतना है शांदार मुझेदार और क्रंची बनेगा, तो मेरे साथ बने रहें, इंग्रीडियन्ट को नोट करें, और स्टेप्स को फॉलो करें, मैंने हाफ के जी आलू को बॉयल किया है, और बॉयल आलू को जाली पर रखा है, ताकि ये चारो तरफ से तेजी से ठंडा हो सके, जब आलू इतना ठंडा हो जाए कि इसे उठाने में हाथों को गरम ना लगे, और इसका छीलना आसान हो, उसी वक्त इसे छील लेना चाहिए, आलू में थोड़ी गर्मी बची रहनी चाहिए, जब आलू अच्छी तरह से ठंडा हो जाए, तब आप इसे घिस लें, और घिसे भी तो मोटे वाले छेट से, इस से, इन से नहीं, इन आलूओं को थोड़ा टाइट करने के लिए हमें कुछ मिलाना होगा, तो मैं यहाँ पर ब्रेड क्रम्स मिला रही हूँ, अब यहाँ पर एक टेबले स्पूर कॉर्ण फ्लोर मिला लेना होगा, ताकि यह खुद टाइट और क्रंची बने, अगर कॉर्ण फ्लोर नहीं है अब इसमें हम अपनी पसंद और मर्जी की कुछ सब्जी इस्तामाल करने वाले हैं, तो जो common चीज़ें डाली जाती हैं, जैसे के प्यास, धन्या की पत्ती, पालक, और यह स्वीट कॉर्ण है, पीज है, जो के फ्रोजन है, और थोड़ी सी गाजर है, आप अपनी पसंद की कुछ सब्जी इसमें शामिल कर सकते हैं, जैसे के बेन, गोबी और इसकी पालक पत्ता गोबी डाल सकते हैं, तो कुछ भी इसमें डाला जा सकता है, अगर आपके पास मौजूद है, तो आप इसमें पनीर डाल सकते हैं, टोफू डाल सकते हैं, टेस्ट को इन्हांस करने के लिए चलिए कुछ पॉडर मसाला डालते हैं तो यहां पर हमने कुछ पॉडर मसाला निकाल कर पहले से रखा हुआ है जिसमें है स्वाद के अनुसार नमक यहां पर मैंने थ्री क्वार्टर टीए स्पून नमक लिया है चिली फ्लेक्सर इसकी जगह आप लाल मिर्चो का आप ले सकते हैं और यहां पर चौथाई टीए स्पून से चौथाई टीए स्पून हमारा चाट मसाला है जो कि हमारा होमेड मसाला है उपर आई बटन में लिंक प्रोवाइड कर रही हूं जरूर देख लें कलर के लिए बहुत थोड़ा सा हमने हल्दी इस्तामाल किया है क् मुझे इसे बहुत पीला पीला नहीं बनाना है और यह थोड़ा सा टेस्ट के लिए हमने कशूरी मेथी लिया है तो यह सारी चीजें भी इसी में डाल देना है अब इसे बहुत ही हलके हातों से मिला लेना है आलू के कटलेट में आलू ही इसका की इंग्रीडियेंट होता है तो आलू सफेद वाला इस्तामाल करें, क्योंकि वो पानी को अपने अंदर ज्यादा नहीं खीचता है, इसकी वज़े से बॉयल होने के बाद भी वो क्रंची सा रहता है यह जो पोटेटो कटलेट की रेसेपी है, वो रेसेपी तो एक ही है, मगर आप चाहें तो इसे शैलो फ्राई कर सकते हैं, डीक फ्राई कर सकते हैं, या इसे बेक भी कर सकते हैं एक और अच्छी बात इसके साथ ये है कि आप इसे बना कर freezer में freeze कर सकते हैं और कभी भी इसे निकाल कर एक घंटा पहले टेबल पर रख दे और उसके बाद आप इसे तल कर बच्चों को खिला सकते हैं या lunch में ले जा सकते हैं बहुत से लोग binding agent के तौर पर सूजी इस्तामाल करते हैं, वो भी एक option है, मगर सूजी पानी को बहुत खीचता है, तो जो भी इसके अंदर सबजी की नमी है, वो उसे खीच लेगा और आपका cutlet बहुत ही tight और dry बनेगा, और basin डाल करके भी इसे लोग बांधते हैं, लेकिन basin में थोड़ा सा कच्चा पना जाता है, यहाँ पर अगर आपके पास कुछ नहीं है, तो आप आटा डाल कर भी इसे tight कर सकते हैं, आटा एक अच्छा option है, आटे की जगह आप मैदा भी इस्तामाल कर सकते हैं, अगर कोई healthy issue ना होतो, जब भी इसे mix करें, तो बहुत ज्यादा आटे की तरह इसे ना गुठे, हलके हाथों से इसे मिलाएं, और हाथों से अगर काम करना है, तो हाथ की सफाई का पूरा ध्यान रखें, तो चलिए, ये हलके हाथों से हमारा रेडी हो चुका है, तो अद इसके बड़े या छोटे ओवेल या गोल हम पेड़े बना लेते हैं, इस तरह से हमने पेड़े बना लिये हैं, और उसकी बनाने का तरीका ये है कि ब्रेड क्रम्ब के उपर मैंने इसे इस तरह से डाल दिया है, और फिर उसे अपने वर्किंग सर्फेस पर ही इस तरह से कर लेना है, और मैं अंडा प्रेफर नहीं करती हूँ, मुझे वो पसंद नहीं है अंडा की कोटिंग करना, इसलिए मैं इसे इसी तरह से बनाती हूँ, आप चाहें तो मैदे का घोल बना कर उसमें डूबा कर भी इसे तल सकते हैं, उससे बाहर का क्रस्ट काफी क्रंची बनता है, मगर मुझे यही आसान लगता है, और इस तरह से बनाने के बाद मैं इसे फ्रीजर में डालकर दो चार पीस फ्रीज कर दूँगी ताके ब्रेकफास्ट के वक्त मैं इसे निकालकर आसानी से नाश्टे में सर्फ कर सकता हूँ, चलिए इन्हें अब हम फ्राई करते हैं, और फ्राई करने में आप अपनी कितना लाजवाब ये तक कैयार होकर दिख रहा है, कितना ब्रॉल हुआ है, प्रिस्पी हुआ है, और बिल्खुल चूट नहीं रहा है और मैंने इसको अंडे में लपेटने वाला ज्हेंज़त ही नहीं दिया है इसके सिजल करने की कितनी प्यारी से आवाज आ रही है, और ये कितना क्रंची और क्रिस्पी हुआ है, खासकर ये स्वीट करन के दाने को बच्चे और बड़े सभीच चुचुन के खाएंगे और आप इसमें वारियेशन भी कर सकते हैं अपने पसंद नहीं वीडियो को मिस न करें, इसके लिए नोटिफिकेशन बटन आन रखें, समय देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया